इस चैनल पे आप लोगों को डिफरेंट जॉब इपॉर्टिनिटीज पार्ट टाइम जॉब्स, इंटर्शिप्स, वेबिनार्स, फ्री कोर्स एंड सर्टिफिकेट्स के बारे में अपडेट्स मिलती रहती है तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुश्मीर उन दोगी किस तरह से आप लोगों को अपलाई करना है किन पोस्ट पे कौन सी वेकेंसी को आउट किया गया है एलिजिबिलिटी क्राइटीरिया क्या रहने वाला है तो बागी सारी अदर डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगी उससे पहले अगर आप लोग पहली बार मेरी चैनल पर विजिट करें तो जल्दी सी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए रेड बटन पर क्लिक कीजिए बेल ऐकन पर प्रिस की जाता कि आपको ऐसी डिफरेंट अप्टेट्स के बारे में इन्फो मिले है तो बात करते हैं इनकी ऑफिशल बात करते हैं तो बात करते हैं किन डेपार्टमेंट्स में इन पोस्को आउट किया गया है बात करते हैं तो बात करते हैं किन डेपार्टमेंट्स में इन पोस्को आउट किया गया है बात करते हैं तो बात करते हैं किन डेपार्टमेंट्स में इन पोस्को आउट किया गया ह तोटल नवर पोस्ट थर्टी है अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग कौलिफिकेशन दी गई है आप यहां पर चेक करके देख सकते हैं तो गाइज इसका ओफिशल लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है पीडिया फॉर्म में वहां से आप लोग चेक करके देख सकते हो तो गाइज अगर इंपॉर्टन डेट की बात करें कि आप लोग को कब तक इन फॉर्म को अपले करना है तो 20th of January 2021 तक आप लो तो कॉचल आप लोगों को एक एक आप्लिकेशन लिखनी है उसमें आप लोग को सिंपली अपनी परसूनल डेटेल्स देनी है चयाडमिक डेल्स देनी है प्लस एकैर तो copies of certificates जो होंगे अधर documents होंगे उनकी photocopies रखनी है उसके साथ application के साथ plus qualifications क्या है आप लोगों की percentage of marks क्या है age क्या है आप लोगों के आधर certificate जो होगे experience certificate होगे वो आप लोगों के साथ application के साथ attach करनी है तो guys आप लोगों को यह application submit करनी होगे कश्मीर उनिवरस्टी में यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे clearly लिखा है you must reach the office of the coordinator R.U.S.A. University of Kashmir by or before 20th of January 2021 तो आप लोगों को कश्मीर उनिवरस्टी में यह application submit करनी है and the most important thing is तो guys आप लोगों को इस application के साथ साथ आप लोगों को एक affidavid भी submit करनी है जो के attested होना चाहिए first class judicial magistrate के पास उसके बाद जब आप यह सारी formalities complete कर देते हो उसके बाद आप लोगों का interview होगा उसी interview के basis पे आप लोगों को short list किया जाएगा तो guys अगर आप लोगों को जादा कुछ जाना होगा इस notification के बारे में तो guys link मैंने नीचे description में दे दी है वहाँ से भी आप check out कर सकते है okay so guys this is all about the notification अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो like share and subscribe कर दीजे मेरी youtube channel को ताकि आप लोगों को ऐसे ही different updates के बारे में पता चले थैंकियो so much assalamualaikum